बच्चों, अब हम पढ़ेंगे कि 1950 से 1990 के बीच में कृषि की क्या स्थिति रही। अध्याय एक में हमने पढ़ा कि अंग्रेजों की नीतियों के कारण कृषि पर उनका बहुत नकारात्मक प्रभाव पड़ा। उन्होंने कर एकत्र करने के लिए जमींदारी प्रथा को अपनाया। जमींदारी प्रथा ने कृषि को बहुत अधिक नुकसान पहुंचाया। जमींदारी प्रथा के अनुसार जमींदार को गांव की भूमि का स्वामी बना दिया गया। किसान जो पहले अपनी ज़मीन पर खेती करते थे, अब काश्तकार बन गए। काश्तकार जमींदारों से ज़मीन किराए पर लेते थे और खेती करते थे। सरकार जमींदारों पर कर लगाती थी। जमींदार वह कर काश्तकारों से वसूलते थे। सरकार यह ध्यान नहीं देती थी कि जमींदार काश्तकारों से कितना कर वसूल रहे हैं। अधिकतर जमींदार किसानों से बहुत अधिक मात्रा में कर वसूलते थे। लगान के लिए काश्तकार कई बार ऋण भी लिया करते थे। जमींदार बहुत धनी होते चले गए और काश्तकार गरीब होते चले गए। जमींदार भूमि के स्वामी थे, किंतु वे खेती नहीं करते थे और काश्तकार खेती करते थे, लेकिन वे भूमि के स्वामी नहीं थे। इसलिए ना तो जमींदार और ना ही काश्तकार भूमि की उत्पादकता को बढ़ाने के लिए कोई प्रयास करते थे, जिसके कारण उपनिवेश काल में कृषि उत्पादन में भारी कमी आई। स्वतंत्रता के पश्चात हम अपनी आवश्यकता का अनाज भी उत्पादित नहीं कर पाते थे। अपनी आवश्यकता का अनाज हमें अमेरिका जैसे देशों से आयात करना पड़ता था। कृषि क्षेत्र में सुधार लाने के लिए सरकार ने आज़ादी के बाद कदम उठाए। स्वतंत्रता के एक वर्ष पश्चात ही भारत सरकार ने कृषि क्षेत्र में सुधार लाने के लिए कदम उठाए, जिसमें से सबसे पहला कदम था बिचौलियों का उन्मूलन। इस कदम के तहत आज़ादी के एक वर्ष पश्चात ही सरकार ने जमींदारी प्रथा के खिलाफ कानून बना दिया और इसे खत्म घोषित कर दिया गया। वास्तविक कृषकों को भूमि का स्वामी बनाना इस कदम का मुख्य उद्देश्य था। इस कदम का उद्देश्य कृषि क्षेत्र में काश्तकारों और जमींदारों के बीच समानता लाने के साथ-साथ किसानों को निवेश के लिए प्रेरित करना भी था। जमींदारी प्रथा के उन्मूलन के कारण लगभग 200 लाख काश्तकार सरकार से सीधे संपर्क में आ गए। अब वे जमींदारों के शोषण से मुक्त हो गए।
अब उन्हें कोई लगान जमींदारों को नहीं देना था, अतः जो कुछ उनके खेतों में उत्पादित होता था वह उन्हीं का होने वाला था। इसलिए किसानों को उत्पादन बढ़ाने की प्रेरणा मिली। किंतु जमींदारी प्रथा के खत्म होने के कारण समानता का उद्देश्य पूर्ण नहीं हो सका, क्योंकि इस कानून में बहुत कुछ कमियाँ थीं, जिनका फायदा जमींदारों ने उठाया। जमींदार अभी भी बड़े भूखंडों के स्वामी बने हुए थे। उन्होंने अपना स्वामित्व जमीन से ख़त्म नहीं किया था। कुछ स्थानों पर जमींदारों के द्वारा काश्तकारों को जमीन से बेदखल कर दिया गया और कुछ स्थानों पर जमींदारों ने खुद को वास्तविक कृषक होने का दावा पेश किया, जिसके कारण जमीन जमींदारों के पास ही रही और काश्तकारों के पास नहीं जा सकी। दूसरा कदम था भूमि सीमा का निर्धारण। भारत के अधिकतर लोग स्वतंत्रता के समय कृषि कार्यों में लगे हुए थे। गरीबी का एक बहुत कारण था भूमिहीनता। सरकार ने यह निर्णय लिया कि जिस व्यक्ति के पास एक सीमा से अधिक भूमि होगी उसे सरकार अधिग्रहित कर लेगी और उस अधिग्रहित भूमि को उन लोगों में वितरित कर दिया जाएगा जिनके पास कोई जमीन नहीं है। ऐसा करके सरकार भू स्वामित्व के केंद्रीकरण को कम करना चाहती थी, लेकिन इसमें कई बाधाएँ आई। सरकार के इस निर्णय को भूस्वामियों ने न्यायालय में चुनौती दे दी। जब तक न्यायालय का फैसला आया तब तक भूस्वामियों ने अपनी जमीन अपने निकट संबंधियों के नाम कर दी या बांट दी। इसका परिणाम यह हुआ कि भूमि की सीमा का निर्धारण का उद्देश्य पूर्ण नहीं हो पाया। इस प्रयास के असफल होने का एक कारण राजनीतिक इच्छा शक्ति की कमी भी रही। पूरे भारत में केवल केरल और पश्चिम बंगाल ये दो राज्य ऐसे थे जो वास्तविक किसान को भूमि देने के लिए प्रतिबद्ध थे। बाकी राज्यों ने इस मसले पर ढील बरती, जिसके कारण आज भी जोतें असमान रूप से वितरित हैं। हमारे देश में बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जिनके पास भूमि नहीं है, यानी जो भूमिहीन हैं, और मुट्ठी भर लोग ऐसे हैं जिनके पास जमीन के बहुत बड़े-बड़े भूखंड हैं। हरित क्रांति। भारत में स्वतंत्रता के समय कृषि जीविका का एक प्रमुख स्रोत थी। भारत की लगभग 75% जनसंख्या कृषि के ऊपर प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से निर्भर थी। बच्चों, आप यह भी जानते हैं कि कृषि अंग्रेजों की नीतियों के चलते कृषि की उत्पादकता बहुत कम थी। कृषि उत्पादकता कम होने का दूसरा कारण यह था कि यहाँ पर कृषि परंपरागत तरीकों से यानी पुरानी तकनीक के साथ खेती की जाती थी, यानी पुरानी फसल से ही बीज बचाकर अगली बुआई के लिए रख लिए जाते थे। खेतों में खाद घरों के कचरे और जानवरों के गोबर या मल से मिलती थी। कृषि सिंचाई के लिए मानसून पर निर्भर थी। यदि देश में मानसून अच्छी होती थी तो कृषि उत्पादन भी अच्छा होता था। यदि मानसून के तहत बारिश कम होती थी तो कृषि उत्पादन भी कम होता था। किंतु इस कम उत्पादकता के गतिरोध को एच वाई वी बीज अर्थात उच्च पैदावार वाली किस्मों के बीजों ने दूर किया। इन बीजों के इस्तेमाल से कृषि उत्पादन में एकदम से उछाल आया, किंतु यह उछाल के केवल एच why we बीज के इस्तेमाल भर से ही नहीं आया, बल्कि बीजों के साथ-साथ पर्याप्त मात्रा में रासायनिक उर्वरकों, कीटनाशक दवाइयों, सिंचाई के लिए पानी का प्रयोग किया गया और इन सब का प्रयोग उचित मात्रा में उचित समय पर किया गया। इसके साथ-साथ इन सब आगतों को खरीदने के लिए किसान को वित्तीय साधनों की आवश्यकता थी। इन सब आगतों का एक साथ उचित मात्रा में उचित समय पर प्रयोग करने के कारण कृषि उत्पादन में जो वृद्धि हुई उसे ही हरित क्रांति कहते हैं। हरित क्रांति के पहले चरण में यानी 1960 के दशक के मध्य से 1970 के दशक के मध्य तक एच why we बीजों के प्रयोग से पंजाब, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु जैसे राज्य लाभान्वित हुए। इसका कारण यह था कि इन राज्यों में किसान समृद्ध थे और उन्होंने कृषि की नई प्रौद्योगिकी को आसानी से अपना लिया, किंतु इसका असर बाकी राज्यों में बेअसर रहा। दूसरा, हरित क्रांति का लाभ केवल उन्हीं राज्यों को पहुँचा जो गेहूँ उत्पादन में अग्रणी थे। हरित क्रांति के दूसरे चरण में यानी 1970 के दशक के मध्य से 1980 के दशक के मध्य तक एच why we बीजों की प्रौद्योगिकी का विस्तार सरकार के प्रयासों के फलस्वरूप अन्य राज्यों तक भी पहुँचा। सरकार ने इसके लिए छोटे किसानों को रासायनिक उर्वरक पर सहायकी प्रदान की ताकि वे इनका इस्तेमाल कर सकें। उन्हें फसल बीमा की सुविधा प्रदान की गई। छोटे किसानों को बैंकों से कर्ज दिलवाया गया। अनुसंधान केंद्रों की सेवाओं से छोटे किसानों के जोखिम कम हो पाए, क्योंकि आधुनिक प्रौद्योगिकी से खेती करना छोटे किसानों के लिए एक जोखिम भरा कार्य था। एच why we बीजों से उत्पादित फसल को कीट बहुत अधिक लगते हैं और इन कीटों के आक्रमण की संभावना बनी रहती है। यदि समय से कीटनाशकों का उपयोग नहीं किया गया तो फसल चौपट हो सकती थी, किंतु सरकार के प्रयासों के कारण छोटे किसानों को भी हरित क्रांति का लाभ मिल पाया और छोटे और बड़े किसानों के बीच समानताएँ कुछ हद तक कम हो पाई।
हरित क्रांति के कुछ लाभ भी हुए, जैसे कृषि उत्पादन में दुगनी से भी अधिक वृद्धि हुई। किसान के पास अपने निर्वाह के लिए फसल रखने के बाद विपणन के लिए अधिशेष बच गया और उस विपणन अधिशेष को वे बाजार में जाकर बेचने लगे। खाद्यान्नों के अधिक उत्पादन के कारण खाद्यान्नों की कीमतें बाजार में कम हो गई और इससे आम व्यक्ति को फायदा हुआ। अधिक खाद्यान्नों के उत्पादन के कारण देश की सरकार ने खाद्यान्नों के भंडार यानी बफर स्टॉक बनाए ताकि खाद्यान्नों का उपयोग सरकार उस समय कर पाए जब देश पर कोई विपत्ति हो। हरित क्रांति के कारण किसानों की आर्थिक दिशा, दशा में सुधार आया। कृषि आधुनिक तरीकों से होने लगी। अब यह प्रश्न उठा कि क्या किसानों को सब्सिडी या आर्थिक सहायकी देना उचित है? क्या किसानों को आर्थिक सहायकी दी जानी चाहिए? अब प्रश्न यह उठता है कि क्या किसानों को सब्सिडी दी जानी चाहिए, क्योंकि इससे देश की सरकार के ऊपर अनावश्यक बोझ पड़ता है। आप जानते हैं कि आर्थिक सहायकी का किसानों को देने का मकसद छोटे किसानों के जोखिम को कम करना था। कुछ अर्थशास्त्रियों का मत है कि जब एक बार आर्थिक सहायकी देने से छोटे किसानों की दशा में सुधार आ गया तो इसे बंद कर देना चाहिए। दूसरा विचार यह है कि रासायनिक उर्वरकों पर आर्थिक सहायकी प्रदान करने से बड़े किसानों और उद्योगपतियों को लाभ हो रहा है, इसलिए इसको बंद कर देना चाहिए। ले, लेकिन आर्थिक सहायकी के कारण छोटे किसान और धनी किसानों के बीच असमानताएं कम हुई हैं, इसलिए आर्थिक सहायकी लक्षित होनी चाहिए। सकल घरेलू उत्पाद और रोजगार में कृषि का योगदान। 1960 के दशक के अंतिम वर्षों में भारत खाद्यान्नों के मामलों में आत्मनिर्भर हो गया, लेकिन इसका नकारात्मक पहलू यह था कि यह कृषि पर 50 प्रतिशत से अधिक जनसंख्या अपनी जीविका के लिए कृषि पर निर्भर थी, जबकि कृषि का सकल घरेलू उत्पाद में योगदान कम होता चला गया। सन उन्नीस सौ इक्यावन में यह इक्यावन प्रतिशत था, दो जो 2018 तक 19 प्रतिशत से भी कम हो गया। इसका अर्थ है, हालाँकि सकल घरेलू उत्पाद में कृषि का योगदान कम हुआ है और द्वितीय और तृतीय क्षेत्र का योगदान बढ़ा है, लेकिन ये क्षेत्र लोगों को रोजगार देने में सफल नहीं हो पाए हैं। अभी भी आधी से अधिक जनसंख्या कृषि पर निर्भर करती है। अनेक अर्थशास्त्री इस दशा के लिए उस आर्थिक नीति को दोषी मानते हैं जो 1950 से 1990 के बीच अपनाई गई।